तो हेलो दोस्तो जैजवार राम राम मैं गुपुर गुपुग भाई हम तीनों ही ठीक है आश्व करती हो कि आप लोग भी अपने घर पर वायर में ठीक होगे तो आज मैं बात करूंगे जैसे हम प्रेगनेंट होते हैं तो पेट में बच्चे रहता है तो हम पेट में अचा इंधा है बात कर सकते हैं तो जैसे सबर्ड़ तो आप कैम करना तो आपने आरन की कमी यहार 2 लिए से बोलते हैं तो आप सुपब साम दोनों 1 और إ le hoch झाल घ्ला मरे आइरन की कमी है तो आप तमाटर गाज एख चुकंदर और खटि चीजों धी में इनसे आइरनí की कमी कम होती है तो बेवी जब डिलीवरी होती है यस ताइम काफी तकलीफ होती है, खुन की कमी हो जाती है, तो इन जी जो से प्रोब्लम भी काफी क्रिएट होते हैं, जिससे एगर ओप्रेशन हुआ तो खुन चरड़ाना पड़ सकते हैं, और नॉर्मल डिलिवरी को तब भी खुंचा डाना पड़ सकता है तो आप जैसे डैरी प्रोटेक्ट हो गए दूद दही इनको भी खाईए इनसे भी काफी फैदा मिलता है और होने वाला बेबी का दिमाग भी काफी तेज होता है ऐसे बोलते है और ऐसे भी बोले जाता है जो भारती राग होते हैं जो साथ राग बोलते हैं उस टाइप के गाने होते हैं राग वाले वो गाने सुनी है उनसे भी बच्चे का दिमाग काफी तेज होता है तो आप उसको भी सुनी है क्योंकि बच्चे का दिमाग पेट से लेके जब वो जनम लेता है तो पांस साल तक ब अच्छा दिमागदार हो अच्छा हो इसके लिए आप प्रेगनेंसी में भी खाईए अक्रोट हो गया जैसे टमाटर हो गया चुकंदर हो गया चुकंदर तो मुझे पसंद नहीं है लेकिन आप लोगों को बोलती है खाईएगा उससे भी खून बढ़ता है ना अनार हो गया और इसे आयरन की जो कमी है वो भी आपकी पूरी पूरी कंप्लीट हो जाएगी मतलब दिकत नहीं है कि बनाना होके है केला उसको भी खाना चाहिए तो यह सारी चीज़ आप खाईए है ना यह काफी फाइदा मंद रहता है और बच्चे के लिए भी और आपकी विकास के लि मतलब सब्टे को का या मतलब 3 सब्टे को होता है ना तवह उनका दिमाग का विकास होने लगता और वह भाल की चीजों को सुन सकते हैं तो परेट में रहता है लेकिन वह बार की चीज़ों को महसूस भी कर सकता है, फिल भी कर सकता है, और आप जैसे बात करते हो, उनको सुन भी सकता है, ऐसे बोलते हैं, तो आप जैसे रागों को सुनो को तो उनको अट्रेक्ट करता है, आटेंसन देता है, तो आप रागों को सुनिये, उनसे क्या होता तो आप यह चीजे किजिए यह अच्छा भी रहेगा आपके लिए और बच्चे के लिए दूसरी बात मैं बता हूं हो आपको दाउप जैसे आप प्रेंटन परके बच्चे से बात कीजिए उससे भी कापी चीजे होती हैं जैसे आप बच्चे से हाथ फिर के बात करोगे तो उसको फील कर सकता है क्योंकि उसके दिमाग का इस तो तीन सब्ते का रहता है जब ही हो जाता है तो आप जैसे पेट को टच करके उससे बात करोगे उसके मुवमेंट को फील करोगे वह मुवमेंट करता है उनको फील करोगे मुवमेंट करने लग जाए जब बच्चा तो वह महश्थोस करता और इस से जुडाव था माँ का माँ जितना अपने बच्छे से पैट में रहते हों प्रेग्नेशी के बात करता करती है इतना ही बच्छा एक्ट्रेक्ट होता है मासे और मासे इसके रिस्ते मचबूत हो जाते है प्रेग्नेशी के warranty से नहीं से आप यह चीजह और दूसरी चीजह प्रसके से और जसे हो कि टूसे बीजिब छोटे बीजिवह ψते हैं उन só Schön बूद भी सिuls ताहर ऑर अपक्य तरदी धीयों समझने की कोशिस भी करता है तो जनम लिले आप यह स्निटी है! और फ्रेग्नेंसी के टाइम भी किजिए ऐसे तो गाओं के बड़े-बुडे बोलते हैं कि ये क्या कर रही है ऐसे बच्चा थोड़ी ना समझता है इन बातों को गाओं के जो लोग होते हैं खासकर जैसे मिले सास सब्सूरे वो लोग जो मैं गुब्बू से बात करती थी ना कि बच्चा थोड़ी ना समझता Alright Here One vardı my language क्वे चुशह सकता है होसे जनम के बाद भी समझता है बेट में भी समझता है वह तो मा के उप़र है अगर मा उसको समझा तो समझता है आप बात पीजिए वो हर चीज़ समझेगा और अच्छे अच्छे गाने सी सुनिये जिसे बच्चा भी अच्छा फिल करें आप भी अच्छा फिल करो और दूसरी बात दोस्तों मैं कभी-कभी काफी साइड रहती हूं मैं अपने बारे में बात करती हूं काफी साइड रहती हूं क्योंकि इन्हों भी नहीं कर पाती हूं फिलाहाल तो ठीक से ही रह रहा है अभी तो भगवान से बस यही चाहती हूं कि वह सुधर्ज है जैसे भी करके सुधर्ज है क्योंकि दो बच्चे हैं मेरे और ये तो मतलब अलग हो जाना ये चीजे मेरे लिए अच्छा नहीं है क्योंकि मैं जहां तक सोचती हूं रिष्टों को निभाने में ही समझदारी होती है फिर गल्तिया हो जाती है तो हो जाती है लेकिन इन्हों ने गल्तिया नहीं जान बुचकी किया है हर चीज तो मैंने इनको माप तो नहीं किया पर हां रिष्टी निभाने है और बच्चों के लिए नि नहीं चाहती मैं क्यों काफी आगे बढ़ चुकी हो रिष्टे भी और बच्चे भी हैं दो तो चलिए मैं कभी अपनी स्टोरी बताऊंगे आप लोगों वह वैसे में स्टोरी डाल रखी है अगर जो मेरे इस बारे में जानना चाहता है कि मेरी लाइप में क्या हुआ है मैं को आसे हूं कोन हूं क्या करती हूं तो वह सारी चीजह आप मेरे उस वीडियो से जान सकते हो उसमें सब कुछ डाल रखा है मैंने तो आप वह वीडियो देखिए उससे आपको पता चल जाएगा मेरे बारे में तो आज के लिए बस इतना ही क्योंकि यह जग चुका है चुटक और यह अभी जगाई है तो इसको भूग भी लग रही होगी तो आगे नहीं बना रही ही मैं वीडियो है ना आगे कंटीनियो नहीं कर रही है आज के लिए बस इतना ही आपको जो समझाना था हो समझा चुकी हो बाकि मैं मेरी स्टोरी फिर कभी एक बार दुबारा से कर दो कर दो